Oh, Jesus.
Beth, we should go.
देखो भाई, जो रियल मूवी एडिक्ट है ना, उनके लिए नई मूवीज एकदम नशे की तरह होती है, क्योंकि पुरानी मूवीज तो वो सब देखकर खत्म कर चुके हैं। और इसीलिए आज न्यू एंड फ्रेश मूवीज से लोडेड Month ENDER VIDEOS में लेकर आया हूं। February 2023 में रिलीज हुई सभी मूवीज में से एकदम बेस्ट और आपका टाइम डिजर्व करने वाली टॉप 5 मूवीज आज आपको मिलेगी। तो चलिए फिर जल्दी से न्यू कंटेंट की ये फ्रेश राइड हम शुरू करते हैं। नंबर 5 पे netflix की एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जो हमें दो लॉन्ग टाइम बेस्ट फ्रेंड्स की कहानी बताती है। टेंथ February को netflix पर रिलीज हुई योर प्लेस और माइन। दो लॉन्ग डिस्टेंस बेस्ट फ्रेंड्स हैं और दोनों एक दूसरे से अपोजिट हैं, लेकिन जब कुछ दिन के लिए इन दोनों को अपनी लाइफस्टाइल स्वैप करनी पड़ती है तब स्टोरी का और इनकी लाइफ का एक इंटरेस्टिंग फेज शुरू होता है। दोस्तों, फिल्म का long running time, convenient coincidences और थोड़ी वीक स्क्रिप्ट इसके वीक पॉइंट जरूर बनती है, लेकिन फिल्म की चार्मिंग कास्ट और उनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री इसे एंजॉयबल बना देती है। ये कोई ओवर द टॉप फिल्म नहीं है, लेकिन अगर आप रोम कॉम मूवीज पसंद करते हैं तो ज्यादा एक्सपेक्टेशंस और कंपैरिजन के बिना एक बार ये फिल्म आपको ट्राई करनी चाहिए। 1 आवर एंड 50 मिनट्स की ये फिल्म netflix पर हिंदी, तमिल एंड तेलुगु लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। नंबर 4 पर दुनिया के सबसे छोटे सुपर हीरो की कहानी का एक और हिस्सा है मार्वल की latest film Ant-Man and the Wasp Quantumania, जो हमें फिर से एक बार स्कॉट लैंग की दुनिया में लेकर जाती है, लेकिन इस बार लैंग फैमिली खुद क्वांटम रेल्म में जा रही है और सैडली इस बार उन्हें सामना करना होगा इस फेज के सबसे बड़े विलन कैंग का। 17 February को ये फिल्म थिएट्रिकली रिलीज हुई और अगर सच कहूं तो फैंस के एक्सपेक्टेशंस को ये मैच नहीं कर पाई। फिल्म की स्टोरी और कैंग के अलावा इसके सभी कैरेक्टर्स काफी वीक लगते हैं और भाई एंटमैन की स्टोरी में एंटमैन ही मिसिंग लगता है, तो शायद इसलिए फैंस इस फिल्म से थोड़े डिसअपॉइंट हुए हैं और ये भी मार्वल के बैड प्रोजेक्ट्स में से एक बन गई है। बस एक बात फिल्म में अच्छी थी और वो थे इसके अमेजिंग विजुअल्स जो हमें फिल्म के एंड तक एंटरटेन्ड रखने की कोशिश करते हैं। अभी ये film Hindi, Tamil and Telugu language के साथ थिएटर्स में लाइव है और आप चाहें तो वहां इसे एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इसे ओटीटी पर आने का इंतजार कीजिए, पैसे और टाइम दोनों बचेगा। नंबर 3 पर एक ऐसे तेज तर्रार कॉन आर्टिस्ट की कहानी है जो किसी को भी अपना विक्टिम बना सकता है। टेंथ February को रिलीज हुई साइको थ्रिलर फिल्म शार्पर में ये कॉन आर्टिस्ट और बहुत से ब्रिलियंट कैरेक्टर्स मिलते हैं जो एक दूसरे को चूना लगाने की कोशिश कर रहे हैं। और जब भाई बात वन बिलियन डॉलर्स की हो तो कौन चोर नहीं बनना चाहेगा। अगर हम इस फिल्म के वीक पॉइंट्स की बात करें तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट कभी-कभी कुछ ज्यादा ही ओवर रिटन फील होती है, जिसकी वजह से हमें स्टोरी बार-बार थोड़ा कंफ्यूज करने की कोशिश करती है। लेकिन फिल्म की ब्रिलियंट कास्ट और उनकी ग्रेट परफॉर्मेंसेस सब कुछ कवर करके फिल्म को वर्थ वॉच बना देते हैं। इस फिल्म की स्टोरी टेलिंग स्टाइल भी थोड़ी सी अलग है, जिसकी वजह से ये और भी ज्यादा इंजॉयबल लगती है। Around 1 hour and 50 minute की इस फिल्म को आप एप्पल टीवी प्लस पर इंग्लिश में एंजॉय कर सकते हैं।
नंबर दो पर एक ऐसी रियल लाइफ क्रेजी कहानी है जिसपे शायद आपको विश्वास नहीं होगा, और इसे देखने के बाद जब आपको पता लगेगा कि एक ट्रू स्टोरी है तब पक्का आपको एक शॉक लगेगा। 24 February को थिएट्रिकली रिलीज हुई कॉमेडी फिल्म कोकेन बेयर। भाई गलती से एक बेयर बहुत सारी कोकेन खा ले तो उसका अंजाम क्या होगा ये हम सोच नहीं सकते, लेकिन इस फिल्म में कॉमेडी एंड फन के साथ ये सब कुछ दिखाया गया है। दोस्तों फिल्म में कमी बस एक रही है कि इसके जो ह्यूमन कैरेक्टर्स हैं वो उतने अच्छे से नहीं लिखे गए हैं, जिसकी वजह से ये फिल्म थोड़ी कम रिलेटेबल लगती है, लेकिन इसका brilliant dark humour and over the top premise इसकी बैकबोन है और यही फैक्टर इस फिल्म को एकदम एंटरटेनिंग बनाते हैं। अभी ये फिल्म थिएटर्स में लाइव है तो आप वहां जाकर इसे बिग स्क्रीन पर इंग्लिश में एंजॉय कर सकते हैं। नंबर एक पर उसी डेडली डॉल की कहानी है जिसके वायरल डांस ने एकदम आग लगा दी थी। जनवरी 2022 में रिलीज हुई मेगन, जो इस साल की सबसे पहली हिट फिल्म रही थी। यह साईफाई हॉरर फिल्म एक रोबोटिक्स इंजीनियर की कहानी दिखाती है जो एकदम रियल ह्यूमन की तरह बिहेव करने वाली एआई डॉल बनाती है और उसकी एक क्रिएशन कैसे उसकी लाइफ के लिए थ्रेट बनती है, ये बिना स्पॉयलर्स के आपको डिस्कवर करना चाहिए। दोस्तों ये फिल्म अपने कैंपी हॉरर प्लॉट का पूरी तरह से फायदा नहीं उठा पाती है क्योंकि ये एक पीजी थर्टीन फिल्म है, लेकिन अब मेगन का अंडररेटेड वर्जन भी आ चुका है जिसमें ब्लड एंड किलिंग साफ-साफ दिखाई गई है। भाई ये एक फन हॉरर फिल्म है जो एंड तक आपको एंगेज रखेगी। वन आवर एंड फोर्टी मिनट की इस फिल्म को आप प्राइम वीडियो पर रेंट करके हिंदी में एंजॉय कर सकते हैं। देखो यार, हर मंथ की तरह इस बार भी मैंने बेस्ट मूवीज तुम लोगों तक पहुंचाने का काम एकदम ईमानदारी से किया है, तो फिर अब तुम लोग भी चैनल को सब्सक्राइब करो पूरी ईमानदारी से, और इतनी मेहनत की है यार, इसके बदले तुम वीडियो को लाइक एंड शेयर तो कर ही सकते हो। पिछले मंथ की सभी बेस्ट मूवीज के लिए राइट में शो हो रही प्लेलिस्ट में जाओ, वहां आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मस्त रहिए, क्वालिटी कंटेंट एंजॉय करते रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।